गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम लोग क्या देखेंगे? तो आज हम लोग देखेंगे Denudation और Geomorphic Cycle यानी अनाच्छादन एवं भू आकृति चक्र से संबंधित क्वेश्चन। यह Geomorphology का पार्ट टू होगा और इसमें मुख्य रूप से क्या पढ़ना रहता है, इसमें मुख्य रूप से आपको दो तरह के बाद अपक्षय, अपरदन और उसका जमाव यानी डिपोजिशन, इसके बारे में पता पढ़ना होगा। और इसके बाद में अपक्षय के प्रकार जैसे कि भौतिक या यांत्रिक अपक्षय, रासायनिक अपक्षय, जैविक अपक्षय अपक्षय होता है। फिर जब अपक्षय पढ़िएगा उसके बाद में अपक्षय को नियंत्रित करने वाले कारक पढ़ना होगा। फिर भू आकृतिक चक्र यानी Geomorphic Cycle, साइकिल में कुछ सिद्धांत जैसे कि जे डेविस और पेंका, और सबसे पहले किसने कहा था भू आकृति के संबंध में चक्रीय पद्धति की अवधारणा दी थी, तो जेम्स हटन महोदय का। तो जेम्स डेविस और पेंका भू आकृतिक चक्र पढ़िएगा और इन्हीं से संबंधित क्वेश्चन प्री हो या मेन सब में आता है एग्जाम में। और UGCNET GEOGRAPHY special subject या किसी का जो ऑप्शनल है उसके लिए तो यह बहुत ही महत्वपूर्ण है। चलिए तो देखते हैं कि इसे किस तरह के क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव टाइप आ सकते हैं। पहला क्वेश्चन है, अनाच्छादन कैसी प्रक्रिया है? तो जो अनाच्छादन है यह स्थैतिक है, गतिशील है या भौतिक है या दोनों है। यह स्थैतिक एवं गतिशील दोनों प्रक्रिया है, यानी इसका ऑप्शन सी सही होगा। दूसरा देखिए, धरातल पर टूटी हुई ढीली एवं मुलायम चट्टानों को एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित करने वाली प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो ऐसी प्रक्रिया को क्या कहेंगे? उसको अपरदन कहेंगे। इसमें क्या होगा? क्षरण होता है। अपरदन की शक्तियों में शामिल है तो नदियों के द्वारा अपरदन होगा, हिम नदियों के द्वारा अपरदन होगा, समुद्री तरंगों के द्वारा अपरदन होगा, यानी ये सभी शामिल हैं। धरातल पर अपक्षय एवं अपरदन के सामूहिक प्रभाव को डैश कहते हैं। धरातल पर अपक्षय एवं अपरदन दोनों की सापेक्षिक सामूहिक प्रभाव को, यानी दोनों को मिला दीजिएगा, उसको क्या कहेंगे? अनाच्छादन कहते हैं। अपक्षय की प्रक्रिया क्या बताती है? अपक्षय की प्रक्रिया में क्या होगा? कोई चीज घटेगा, तो इसका सही उत्तर क्या है? यहाँ देखिए, शैल सामग्री का खंडित होना। विघटन प्रक्रिया का संबंध है। विघटन प्रक्रिया का संबंध किस किस से है? तो विघटन प्रक्रिया का संबंध यह भौतिक प्रक्रिया है। विघटन प्रक्रिया यह क्या है? विघटन तो भौतिक प्रक्रिया है, लेकिन यह रासायनिक प्रक्रिया के द्वारा भी तो हो सकता है। चलिए आगे देखते हैं। ओनियन अपक्षय मुख्य रूप से क्रियाशील है। ओनियन या जो चट्टान होता है इस पर परत दर परत जो इसे ऊपर परत जो उठते चला जाता है, इसकी बात हो रही है कि ओरियन ओनियन अपक्षय यानी प्याज के जैसा अपक्षय, उसका छिलका तरह छिलका के तरह हटेगा। अपक्षय मुख्य रूप से क्रियाशील होते हैं। तो कहाँ क्रियाशील होंगे? रेगिस्तानी एवं अर्ध रेगिस्तानी इलाके में, जहाँ पर पानी की कमी है और तापमान में बहुत वेरिएशन है।
तापांतर के कारण चट्टानों का परतों के रूप में अलग होना क्या कहलाता है? तापांतर यानी अधिक तापमान फिर कम तापमान हो गया तो उसको कहेंगे अपदलन। किसको क्या कहेंगे? अपदलन। यांत्रिक अपक्षय के प्रमुख कारकों में शामिल है। यांत्रिक अपक्षय के प्रमुख कारकों में क्या क्या शामिल है? ताप परिवर्तन, दाब मुक्ति, जमना और पिघलना, ये सारे कारक शामिल होते हैं। निम्नलिखित में यांत्रिक अपक्षय की तुलना में रासायनिक अपक्षय ज़्यादा प्रभावपूर्ण है। किसमें? रासायनिक अपक्षय, जहाँ पर पानी होगा तो इसका उत्तर क्या होगा? यहाँ देखिए शीत शीतोष्ण क्षेत्र, यहाँ पर ज़्यादा ये प्रभावपूर्ण होता है। रासायनिक अपक्षय की कौन सी प्रक्रिया लोहे पर जंग लगने का कारण है? लोहा पर जंग लगने का कारण तो याद कर लीजिए का ऑक्सीकरण, यानी ऑक्सीजन की उपस्थिति में जल से वह क्रिया का ऑक्सीकरण की क्रिया करेगी। जिन चट्टानों में लोहे के यौगिक अधिक होते हैं उस पर रासायनिक अपक्षय की कौन सी प्रक्रिया अधिक सक्रिय होती है? तो वो ऑक्सीकरण की प्रक्रिया अधिक सक्रिय होती है। निम्नलिखित में से कौन सा प्रक्रम चूना प्रदेशों में शैलों का अपक्षय करता है? तो जो शैलों का अपक्षय करेगा उसको कहेंगे कार्बोनेटीकरण। और चौदह नंबर, हाइड्रेशन प्रक्रिया के अंतर्गत क्या होता है? तो हाइड्रेशन जो प्रक्रिया है इसके अंतर्गत तो खनिज पदार्थ जल से रासायनिक क्रिया करके नवीन यौगिक का निर्माण कर लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा यांत्रिक तथा रासायनिक अपक्षय में सहयोग प्रदान करता है? तो कौन सा जो यांत्रिक तथा रासायनिक अपक्षय में सहयोग प्रदान करता है? तो दोनों काम में तो कौन होगा इसमें? तो पंद्रह में वनस्पतियाँ, कीड़े मकोड़े, तो ये दोनों तो जैविक प्रक्रम में शामिल होंगे, लेकिन कार्बोनेशन या जल योजन, तो इसका सही उत्तर है वनस्पतियाँ। निम्नलिखित में से कौन अपक्षय को प्रभावित करते हैं? तो अपक्षय को प्रभावित करेंगे शैलों की प्रकृति, जलवायु एवं वनस्पति, स्थल की ढाल, यानी सब, ये सभी। वर्तमान भूत की कुंजी है, यह कथन किसका है? याद कर लीजिए, जेम्स हटन महोदय का है। दृश्य भूमि संरचना प्रक्रिया और अवस्था का प्रकार यानी फलन होता है, यह अवधारणा किसके द्वारा प्रस्तुत की गई है? दृश्य भूमि संरचना प्रक्रिया और अवस्था का प्रकार होता है, यह अवधारणा किसके द्वारा प्रस्तुत की गई है? तो यह डेविस महोदय का कथन है। किसका? याद कर लीजिए, डेविस का है। डेविस के त्रिकूट में किसे शामिल नहीं किया जाता है? अवस्था, प्रक्रम, स्थिति और संरचना। तो जो स्थिति है इसको शामिल नहीं किया जाएगा, यानी अवस्था है, प्रक्रम है और संरचना को शामिल किया जाता है।
डेविस के अपरदन चक्र की किस अवस्था में ऊंचाई और ऊंचावच दोनों में वृद्धि का मान होता है? ऊंचाई और अवस्था दोनों का इनमें बढ़ना है, तो सिंपल बात है, प्रथम अवस्था में। किसने स्थल रूपों का विकास समय आधारित न होकर समय स्वतंत्र माना है? यानी स्थल का विकास समय आधारित नहीं है, वह समय से स्वतंत्र है। किसने? तो ये पेंक महोदय माने थे। पेंक ने अपरदन चक्र की शुरुआत कहाँ से की है? तो पेंक महोदय का जो अपरदन चक्र का जो शुरुआत होता है उसको कहते हैं प्राइमारंभ। प्राइमारंभ ये आरंभ हो गया इनका। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन असत्य है? गहरे रंग के की शैलों का अपक्षय हल्के रंग वाली शैलों की तुलना में तीव्रता से होता है। गहरे रंग वाला ये जब अधिक ताप का अवशोषित करेंगे प्रकाश को तो जल्दी हो जाएगा। ग्रेनाइट की तुलना में ग्रेबो का अपक्षय धीमा होता है। मोटे कण वाली शैलों का अपक्षय छोटे कण वाली शैलों की अपेक्षा तीव्रता से होता है। तो तेईस का उत्तर कौन होगा इसमें? यहाँ देखिए, ग्रेनाइट की तुलना में ग्रेबो का अपक्षय धीमा नहीं, ग्रेबो का अपक्षय तेजी से होता है और ग्रेनाइट का स्लो होता है। बाकी सब सही है। इनमें से कौन सा एक कथन सत्य नहीं है? तो गुलाब ऋतु क्षरण भौतिक अपक्षय का एक उदाहरण है। सिलिका पृथक्करण रासायनिक अपक्षय का एक प्रकार है। कार्बोनेशन की क्रिया कार्स्ट क्षेत्रों में अधिक होती है। टैलेस का निर्माण मुख्यतः तुषार क्रिया और गुरुत्वाकर्षण द्वारा होता है। जिसमें बताना है कि कौन सत्य नहीं है। यहाँ देखिए, गुलाब ऋतु क्षरण भौतिक अपक्षय का एक उदाहरण नहीं, यह ऋतु क्षरण भौतिक अपक्षय नहीं है। पच्चीस में देखिए, यहाँ पर मिलान करना है, यह अपक्षय है और यह प्रभावित आकार जनित प्रदेश है, तो इसको मिलान करते हैं। यहाँ देखिए, अधिकतम तुषार क्रिया, इसको क्या कहेंगे? परिहिम नदीय क्षेत्र में होगा अधिकतम तुषार क्रिया। अधिकतम यांत्रिक अपक्षय, तो अधिकतम यांत्रिक अपक्षय या शुष्क क्षेत्र में। अधिकतम रासायनिक अपक्षय, तो यह रासायनिक अपक्षय कहाँ होगा? तो आर्द्र उष्ण कटिबंध में। और मौसमी अधिकतम रासायनिक अपक्षय मौसम के समय, तो यहाँ देख लीजिए आर्द्र शुष्क उष्ण कटिबंधीय यानी सवाना तुल्य क्षेत्र में। तो इसका उत्तर ए सही है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अपक्षय चट्टान को विस्थापित किए बिना उसके लक्षण बदल देता है। क्रिस्टली चट्टानें अवसादी चट्टानों की तुलना में भौतिक अपक्षय के प्रति अधिक सुग्राही है। इसमें सही कौन कौन है? अपक्षय चट्टान को विस्थापित किए बिना उसके लक्षण बदल देता है, उसको तोड़ तोड़ के भूरी बना देता है। तो पहला तो आपका सही है। क्रिस्टली चट्टानें अवसादी चट्टानों की तुलना में भौतिक अपक्षय के प्रति अधिक सुग्राही हैं। क्रिस्टली यानी जो दानेदार चट्टान है, तो ये दूसरा भी सही है, यानी एक और दो दोनों सही है।
अपक्षय की विशेषताएं हैं और अपक्षय के विभिन्न पक्ष हैं। तो बिना रासायनिक परिवर्तन के चट्टानों का विघटन, फिर दूसरा है आपका चट्टानों का विगलन एवं वियोजन, और तीसरा है ऑक्सीकरण की प्रक्रिया, चौथा है लौह यौगिकों पर रसायन ऑक्सीकरण का प्रभाव, इसका मिलान करना है। ध्यान देखिए, बिना रासायनिक परिवर्तन के चट्टानों का विघटन ये क्या होगा, तो यहाँ देखिए यह यांत्रिक अपक्षय का उदाहरण है और उसकी विशेषता है चट्टानों के विगलन एवं वियोजन। तो यह चट्टानों के विगलन एवं वियोजन तो शुष्क आर्द्र शीतोष्ण क्षेत्रों में अपक्षय प्रक्रिया की प्रधानता है यह। और तीसरा क्या है, ऑक्सीकरण की प्रक्रिया। ऑक्सीकरण की प्रक्रिया यह ऋतुक्षरण का सर्वदेशिक लक्षण है। लौह यौगिकों पर ऑक्सीकरण का प्रभाव, तो यह रासायनिक अपक्षय में लाल होगा, पीला हो सकता है, भूरा रंग इस तरह का हो सकता है। यह यह उसकी विशेषता है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। फेल्ड स्पार का रासायनिक अपक्षय होने पर केओलिनाइड उत्पन्न होती है। फेल्ड स्पार का जब रासायनिक अपक्षय होगा तो क्या होगा, केओलो केओलिनाइड उत्पन्न होगा। फेल्ड स्पार के रासायनिक अपक्षय के लिए जल आवश्यक है। तो ये दोनों सही है, यानी फेल्ड स्पार का रासायनिक अपक्षय होने पर केओलिनाइड उत्पन्न होगा और फेल्ड स्पार के रासायनिक अपक्षय के लिए जल आवश्यक है। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो देखिए, अपक्षय यह स्थैतिक शक्ति है, अपरदन शक्ति नदियों एवं हिम नदियों द्वारा, ऑक्सीकरण खनिजों में ऑक्साइड का निर्माण। लेकिन जो अपरदन है यह स्थैतिक एवं गतिशील शक्ति नहीं है, क्योंकि अपरदन तो युग्म सुमेलित नहीं है। तो जो अपरदन है, हाँ कह सकते हैं कि यह इसमें ऑड हो गया, चलिए मान लेते हैं, क्योंकि गतिशील जो होगा अपरदन होता है वहीं पर स्थिर रह जाता है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तीस, ताप परिवर्तन के प्रभाव से चट्टानें बड़े बड़े खंडों में टूटकर विघटित होती है तो उसे ओनियन अपक्षय कहते हैं। और विभिन्न खनिजों से निर्मित चट्टानें ताप परिवर्तन के प्रभाव से छोटे छोटे कणों में विघटित होती है तो उसे पिंड विच्छेदन कहते हैं। इसमें पूछ रहा है कि कौन सा सही है, ये दोनों अपोजिट है, यानी न तो एक होगा न ही दो होगा।
पेंक के अपरदन चक्र की तीन अवस्थाओं में शामिल है। उत्थान की तीव्र दर अवस्था, उत्थान की समान दर की अवस्था, उत्थान की असमान दर की अवस्था, उत्थान की घटती दर की अवस्था। तो पेंक महोदय के द्वारा उत्थान की असमान दर की अवस्था क्या ऐसा आपने कभी पढ़ा था? नहीं पढ़े थे। तो ये तीसरा है, नहीं होगा। उत्थान की तीव्र दर है, पहले इस उत्थान होगा, फिर उसके बाद में उत्थान की समान दर इस तरह से होगा, और फिर उत्थान की घटती दर की अवस्था। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। डेविस के अनुसार प्रत्येक अपरदन स्थल रूप अपरदन के चक्रीय रूप का प्रतिफल है। पेंक के अनुसार स्थल रूपों का विकास समय आधारित न होकर तो यह समय से स्वतंत्र है। इसमें से कौन सा सही है? तो दोनों सही, यानी डेविस के अनुसार प्रत्येक अपरदन सॉरी प्रत्येक स्थल रूप अपरदन के चक्रीय रूप का ही प्रतिफल है। और पेंक के अनुसार स्थल रूपों का विकास समय आधारित नहीं, इन्होंने इसको अपरदन में या जो उत्थान था उसको क्षणिक बताया था, लेकिन इन्होंने कहा कि भाई क्षणिक नहीं है यह, इसमें हजारों लाखों साल लगता है, इसलिए स्थल रूपों का विकास समय आधारित न होकर समय से स्वतंत्र होता है। कुछ यहाँ पर कथन है और उसके कारण दिए हुए हैं, जैसे देखते हैं। ए माने क्या होगा, कथन और कारण दोनों सही है तथा एक दूसरे की व्याख्या करते हैं। बी में होगा कि कथन का कारण सही तो है लेकिन व्याख्या नहीं करते हैं। सी में होगा कि ए सही है बी गलत, और डी में होता है कि ए गलत और आर सही। तो देखते हैं पहला, हाइड्रोलिसिस और ऑक्सीडेशन कठोर चट्टानों को मलबे में बदल देती है। ऑक्सीडेशन प्रक्रिया विशेषकर उष्ण शुष्क जलवायु में होती है। ऑक्सीडेशन यानी सिंपल सी बात है, पानी, जहाँ पानी होगा वहीं ना, यानी इसमें एक सही है लेकिन दूसरा गलत है। यह आर्द्र जलवायु वाले भी इलाके में होगी, आर्द्र और तापजनित। चौंतीस, भौतिक अपक्षय के प्रभाव रासायनिक अपक्षय के प्रभाव से मौलिक रूप से भिन्न है। भौतिक अपक्षय स्वस्थानीय होता है, भौतिक वहाँ स्थानीय होगा, जबकि रासायनिक अपक्षय गतिशील अपक्षय होता है। तो इसमें भी यह पहला तो सही है कि भौतिक अपक्षय के प्रभाव रासायनिक अपक्षय के प्रभाव से मौलिक रूप से भिन्न है, जबकि भौतिक अपक्षय स्वस्थानीय नहीं होगा, यह इसमें मूवमेंट भी हो सकता है, लेकिन रासायनिक अपक्षय यह स्वस्थानीय होता है। आर्द्र क्षेत्रों में जहाँ तापमान उच्च होता है वहाँ रासायनिक अपक्षय होगा। और आगे देखिए, और किसी रासायनिक क्रिया के लिए जल और तापमान महत्वपूर्ण कारक है। सिंपल सी बात है, रासायनिक क्रिया के लिए जल और तापमान महत्वपूर्ण कारक है और इसका आर्द्र क्षेत्रों में जहाँ का तापमान उच्च होता है वहाँ रासायनिक अपक्षय होता है, तो ये दोनों सही है। तुषार की प्रक्रिया सब आर्कटिक तक ही सीमित है। तुषार प्रक्रिया विशेष रूप से हिमरेखा के नीचे सीमित है। तो यहाँ देखिए, तुषार प्रक्रिया विशेष रूप से हिमरेखा के ऊपर तो बर्फ हो जाएगा, उसे नीचे ही सीमित है, लेकिन यह केवल आर्कटिक तक ही थोड़े सीमित है, अपने भारत में भी तो तुषार की प्रक्रिया होती है। कार्बोनेशन और ऑक्सीडेशन रासायनिक अपक्षय का मुख्य की मुख्य प्रतिक्रियाएं हैं। कौन कौन? तो कार्बोनेशन और ऑक्सीडेशन। और बी में देखते हैं, रासायनिक अपक्षय मुख्य रूप से उष्ण आर्द्र जलवायु में होता है। तो यहाँ पर क्या होगा? तो दोनों कथन और कारण दोनों सही है। अनाच्छादन में अपक्षय मास वेस्टिंग तथा अपरदन सम्मिलित है। अपने ही स्थान पर चट्टानों के कमजोर पड़ने को अपक्षय कहते हैं। तो यहाँ पर दोनों सही है, लेकिन इसके कारण आर के कारण ये थोड़ी हो रहा है, दोनों दो बातें हैं, अर्थात दोनों सही है। कुछ प्रश्न देख लेते हैं। यहाँ देखिए, कार्स्ट प्रदेश में चट्टानों के अपक्षय के लिए निम्नलिखित प्रक्रियाओं में से कौन सा एक उत्तरदायी है? कार्स्ट प्रदेश की बात हो रही है तो कार्बनीकरण, क्योंकि चूना पत्थर है और वो ऑक्सीजन जल के कारण कार्बनीकरण का स्थिति उनका उत्पन्न हो जाता है, जिसे वे क्या होता है तो जिसे उनका क्षरण शुरू हो जाता है। अपरदन का सामान्य चक्र, अपरदन का सामान्य चक्र से संबंध है। तो दूसरा, अपरदन का सामान्य चक्र से संबंध है, उसको कहेंगे नदीय अपरदन। चट्टानों की गहराई तक रासायनिक क्षरण आर्द्र उष्णकटिबंधीय क्षेत्र के प्रमुख लक्षणों में से एक है। रासायनिक अपक्षय की तीव्रता अधिक हद तक जल की प्रचुरता और उच्च वायु तापमान पर निर्भर करती है। मतलब क्या है, चट्टानों की गहराई, चट्टानों की गहराई तक रासायनिक क्षरण आर्द्र उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों के प्रमुख लक्षणों से एक है, यानी ताप होना चाहिए तभी तो ये अधिक कारगर है, अतः कारण तो सही, ये तो सही है। इसका कारण दिया हुआ है कथन का कि रासायनिक अपक्षय की तीव्रता अधिक हद तक जल की प्रचुरता और उच्च वायु तापमान पर निर्भर करती है, इसी कारण तो होता है, अतः ए और आर दोनों सही है। निम्नलिखित में से कौन सा वृहद संचलन की अनाच्छादन क्रिया से संबंधित नहीं है? वृहद स्तर की अनाच्छादन क्रिया से संबंधित नहीं है तो यह है अपस्तरण। निम्नलिखित में से किसने दृश्य भूमि प्रक्रम, संरचना और चरण का पराकर्य है? निम्नलिखित में से किसने क्या कहा कि दृश्य भूमि प्रक्रम, संरचना और चरण का प्रकार्य है अवधारणा को अभिव्यक्ति किया, तो यह किसने किया? तो यह सी यहाँ देखिए ए एन स्ट्रॉलर ने किया था। किसने? तो ए एन स्ट्रॉलर, याद कर लीजिए। जल योजन प्रक्रिया का संबंध है, तो जल योजन प्रक्रिया का संबंध किस किस से है? यहाँ देखिए रासायनिक प्रक्रिया है जल योजन प्रक्रिया।
चट्टानों का गहरा रासायनिक अपक्षय आर्द्र उष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों की उत्कृष्ट विशेषता है। रासायनिक अपक्षय की तीव्रता जल की प्रचुरता तथा उच्च वायु तापमानों पर काफ़ी हद तक निर्भर करती है। यानी चट्टानों का गहन रासायनिक अपक्षय उष्ण आर्द्र कटिबंधीय क्षेत्रों की उत्कृष्ट विशेषता है, यह बात सही है। और दूसरा, रासायनिक अपक्षय की तीव्रता जल की प्रचुरता तथा उच्च वायु तापमानों पर काफ़ी हद हद तक निर्भर करती है, तो यह भी सही है। यानी कथन का यह कारण सही है, अतः सातवां भी सही हो गया, यानी इसका ये सही है। आशा करते हैं कि यह प्रयास अच्छा लगे, जरूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। इसके बाद मिलेंगे हम लोग तो स्लोप एनालिसिस यानी ढाल विश्लेषण के बारे में और उससे संबंधित जो क्वेश्चन है उसको देखेंगे ये अगले भाग में। तब तक धन्यवाद। आशा करते हैं ये प्रयास अच्छा लगे तो जरूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें।